अगर आपको पता होना चाहिए कि इसका तोड निकाल लिया है अगर आपको कोई मैसिज करता है और वो डिलीट कर देता है आपने नहीं पढ़ा तो आप उसको पढ़ सकते हैं वो कैसे मैं आपको बतावगा मैं इस वीडियो को लास तक देखो सब पता चल देगा चैनल को सब्सक्राइब कर दो वीडियो देखने से पहले ही क्योंकि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ I know that इसके लिए आपको एक application डाउनोड करने पड़ेगी जिसका लिंक आपको निचे description में मिल जाएगा अगर आपको निचे description में नहीं जाना तो आप इसको प्ले स्टोर से डाउनोड कर सकते हो तो डाउनोड करने के बाद इसका नाम है notification history log सो सिंपल इसको डाउनोड कर लें after that आपने इस application को open कर लेना है जैसे कि मैं करने लगा हूँ open करने के बाद सिंपल सा इंटरफेस सा तीन options आ जाती है for example अगर आपको कोई notification आएगा और आप उसको clean कर देंगे स्टाइट कर देंगे तो रिमूबर जगा लेकि इसमें सेव हो जाता है so basically आप इससे WhatsApp नहीं बाकी सब एप्स के भी notification कैप्चिर कर सकते हैं जैसे कि WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube और अपने mails पगरा सब आप इसमें SMS मुबाइल के सब इसमें capture हो जाती है तो simply आप इसको download कर ले मैं आपको practical करके नहीं दिखा सकता क्यूंकि मेरे पास कोई दूसरा mobile नहीं है जिसमें मैं WhatsApp बनाकर इस पर आपको practical के किसांस हो आप इस पर टेस्ट कर सकते हैं खुद ही download करके बहुत simple है मैंने आपको बता दिया तो इस वीडियो को like किये बगार नहीं जाना हो चैनल को subscribe कर लो अगर new आए हो तो मैं मिलता हूँ आपसे एगली वीडियो में good बाई झाल झाल